सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजनाओं से संबंधित दिशा निर्देशों के बारे में जो वर्ष 2021-22 के लिए जारी किए गए हैं और कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान के द्वारा ये 30 जुलाई 2021 को जारी किए गए हैं। तो दोस्तों, पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति की भांति ही इस बार उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति के आवेदन भी शाला दर्पण पोर्टल से भरे जाएंगे। तो इस बार इसमें कुछ बड़ा परिवर्तन किया गया है। तो समस्त प्रकार के उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति जैसे S T, S C, O B C, M B C, इसके अलावा ई बी सी, इन सभी के बारे में विस्तृत दिशा निर्देश आज के वीडियो में हम जानेंगे। छात्रवृत्ति उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजनाओं के लिए पात्रता एवं शर्तें क्या है वो भी आज के वीडियो में जानेंगे। साथ ही दोस्तों, इस बार उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आय का सब घोषणा पत्र भी चेंज किया गया है। पिछली बार ये फॉर्मेट अलग था, इस बार ये पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति की बात ही इसमें आय का घोषणा पत्र आपको विद्यार्थियों से भरवाना है। साथ ही समस्त जो कार्य है वो शाला दर्पण पोर्टल से किया जाना है। जैसे हम पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति के फॉर्म भर रहे हैं, उसी प्रकार से उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति के फॉर्म भी शाला दर्पण से ऑनलाइन करने होंगे। तो आज की वीडियो में इससे संबंधित दिशा निर्देशों के बारे में हम जानेंगे। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल Star Science सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, इस सभी कार्य के लिए जो अंतिम तारीख है वो 16 अगस्त 2021, यानी विद्यार्थियों से फॉर्म भरवाना, फॉर्म को ऑनलाइन फिल करना और साथ में लॉक एवं सबमिट करना, इन सभी की अंतिम तारीख 16 अगस्त 2021 रखी गई है। उपरोक्त सभी छात्रवृत्ति योजना के आवेदन हेतु आवेदन पत्र का प्रारूप, विस्तृत दिशा निर्देश, पात्रता एवं शर्तें, छात्रवृत्ति की दरें, संलग्न किए जाने वाले आवश्यक दस्तावेजों का विवरण शिक्षा विभाग की website education Rajasthan dot G O V dot I N slash secondary के स्कॉलरशिप टैब एवं शाला दर्पण के स्टेट स्कूल स्कॉलरशिप मॉड्यूल पर ऑनलाइन उपलब्ध होगी। अतः आप अपने अधीनस्थ समस्त संस्था प्रदानों को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार शाला दर्पण पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण करने के आवश्यक दिशा निर्देश प्रदान कर आवेदन प्रक्रिया पूर्ण करवाना सुनिश्चित करें। उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति आवेदन के विस्तृत दिशा निर्देश वर्ष 2021-22, इसके बारे में हम जान लेते हैं। इसमें कई सारी कैटेगरी होती है, जैसे एससी के लिए, एसटी के लिए, एमबीसी, ओबीसी, ईबीसी, डीएनटी, ये सभी प्रकार के छात्रवृत्ति के लिए दिशा निर्देश आज के वीडियो में अभी हम जानेंगे। पात्रता एवं शर्तें क्या है। समस्त प्रकार की जो उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति है वो, वो केवल राजकीय विद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थी ही उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जैसे S T, S C, O B C है, वो सभी विद्यार्थी इसके लिए पात्र हैं जो राजकीय विद्यालय में अध्ययन कर रहे हैं। एस टी, यहाँ पे S C, S T, M B C, पूर्व में एस बी सी था, इन सभी के लिए आय सीमा रखी गई है दोस्तों ढाई लाख रुपए। यानी ऐसे परिवारों के बच्चे जिनकी आय सीमा ढाई लाख रुपए से कम है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए दोस्तों आय सीमा रखी गई है डेढ़ लाख रुपए, यानी डेढ़ लाख रुपए से कम वाले ओबीसी परिवारों के विद्यार्थी इसके लिए पात्र है। और इसमें सत्रह श्रेणियां निर्धारित की गई है, जैसे बीपीएल की पुत्री पुत्र, अंत्योदय कार्ड धारक की पुत्री पुत्र, स्टेट बीपीएल कार्ड धारक की पुत्री पुत्र, अनाथ बालक बालिका, विधवा स्वयं विधवा के पुत्र पुत्री, तलाकशुदा महिला उसके बच्चे, विशेष योग्यजन एवं उनके बच्चे इसके लिए ओबीसी में पात्र है। नंबर चार है डॉक्टर अंबेडकर आर्थिक पिछड़ा वर्ग ईबीसी, इसके लिए दोस्तों आय सीमा रखी गई है एक लाख रुपए और वे विद्यार्थी जो राजकीय विद्यालयों में अध्ययनरत है वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। डीएनटी यानी विमुक्त घुमंतु और अर्ध घुमंतु के लिए आय सीमा रखी गई है दो लाख रुपए। सभी विद्यार्थी अपना आवेदन पत्र संस्था प्रदान से अथवा विभाग की वेबसाइट से डाउनलोड कर वांछित दस्तावेजों के साथ में अध्ययनरत विद्यालय के संस्था प्रदान को जमा कराएंगे। छात्र छात्रा मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी स्वयं एवं अभिभावक की ही देंगे। तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है जो वो बहुत ज़रूरी है, वो सही होने चाहिए। और अपन कई बार ये होता है कि विद्यार्थी मोबाइल नंबर अलग देते हैं, बाद में मोबाइल नंबर चेंज करवा लेते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, अपने स्थायी नंबर ही वहाँ पे देंगे। सभी प्रकार के उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने वाले विद्यार्थियों के पास में उस कैटेगरी से संबंधित मूल दस्तावेज होने चाहिए, जैसे आय का घोषणा पत्र, ये स्व घोषणा पत्र होगा। और इसके अलावा विद्यार्थी जिस कैटेगरी से आवेदन कर रहा है उसका जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, बीपीएल प्रमाण पत्र यदि आवश्यक है तो ये भी होना चाहिए उसके पास में। आय का घोषणा पत्र वर्ष 2021-22 के हेतु एक पृष्ठीय निर्धारित प्रपत्र में छात्र छात्रा के माता पिता के जीवित नहीं होने पर उसके संरक्षक द्वारा प्रस्तुत करना होगा। तो इस बार आय का घोषणा पत्र का प्रारूप चेंज किया है, ये पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति की भांति ही इस बार आय का घोषणा पत्र इसका रहेगा, जो जो विद्यार्थी के माता पिता या उसके संरक्षक को भर के देना होगा। जन आधार आईडी अथवा आधार नंबर के अभाव में विद्यार्थी के छात्रवृत्ति स्वीकृत नहीं की जाएगी। विद्यार्थी का जन आधार और आधार नंबर होना अनिवार्य है। नंबर ग्यारह, विद्यार्थी का बैंक खाता संख्या उपलब्ध नहीं करवाए जाने की स्थिति में छात्रवृत्ति राशि जन आधार में अंकित विद्यार्थी अथवा परिवार के मुखिया के बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। यदि विद्यार्थी के पास में खाता नहीं है या विद्यार्थी का खाता जन आधार से जुड़ा हुआ नहीं है तो उसके खाते में स्कॉलरशिप नहीं आएगी, फिर स्कॉलरशिप परिवार के मुखिया के खाते में जाएगी। यदि विद्यार्थी अपने बैंक खाते में में ही राशि हस्तांतरण करवाना चाहता है तो विद्यार्थी को जन आधार पोर्टल पर बैंक अपना बैंक खाता अंकित करवाना अनिवार्य होगा। विद्यार्थी द्वारा सुनिश्चित किया जाना अनिवार्य है कि उसके द्वारा लिंक किया गया वह खाता निम्न प्रकार का होना चाहिए, यानी उसमें समय समय पर लेन देन होता रहना चाहिए और उसमें राशि ट्रांसफ़र की कोई भी लिमिट नहीं होनी चाहिए, साथ ही खाता उसका बंद नहीं होना चाहिए।
कक्षा ग्यारह एवं बारह की उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति हेतु छात्रवृत्ति स्वीकृतकर्ता अधिकारी संबंधित जिला के जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय माध्यमिक वाले होंगे। नंबर तेरह, छात्र छात्रा जिन्होंने केंद्रीय, राजकीय, सार्वजनिक, धार्मिक स्रोत से अध्ययनरत हेतु किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति या भत्ता नहीं मिल रहा है, वो इसके लिए पात्र है। यदि किसी अन्य प्रकार की सहायता आपको मिल रही है तो आप इसके लिए पात्र नहीं होंगे। छात्र छात्रा सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा संचालित छात्रावास में नहीं रह रहा हो, यानी छात्रावास में यदि आप रह रहे हो तो आप इसके लिए पात्र नहीं हो। किसी भी कक्षा में पढ़ने के लिए आपको केवल एक ही बार छात्रवृत्ति मिलती है। यदि आप फेलियर हो, आप रिपीट कर रहे हो क्लास को, तो फिर आपको ये स्कॉलरशिप उस क्लास के लिए नहीं मिलेगी। पिछले सत्र 2020-21 में शाला दर्पण पोर्टल के state scholarship school scholarship module में ऑनलाइन आवेदन कर चुके विद्यार्थियों को वर्तमान सत्र 2020-21 में छात्रवृत्ति नवीनीकरण आवेदन हेतु संस्था प्रदान द्वारा केवल आय का घोषणा पत्र ही विद्यार्थियों से प्राप्त करते हुए शाला दर्पण पोर्टल के स्टेट स्कूल स्कॉलरशिप मॉड्यूल में पिछले वर्ष की प्राप्त स्वतः सूचना के आधार पर जन आधार, आधार ऑथेंटिकेशन, जन आधार से लिंक, विद्यार्थी या परिवार के मुखिया के बैंक खाते से संबंधित सूचना एवं विद्यार्थी के अभिभावक की वार्षिक आय को अपडेट करना अनिवार्य होगा। यदि विद्यार्थी ने पिछले वर्ष भी इसके लिए आवेदन किया था तो वहाँ पे विद्यार्थी की सूचना ऑटोमेटिक फिल होगी, जिसको आपको अपडेट करना होगा। संस्था प्रधान यह भी सुनिश्चित कर लें कि विद्यार्थी का बैंक खाता जन आधार से लिंक है, अन्यथा जन आधार से लिंक परिवार के मुखिया का बैंक खाते को पोर्टल पर फेच करना होगा। नवप्रवेशित विद्यार्थी से समस्त सूचनाएँ प्राप्त करके संस्था प्रधान द्वारा शाला दर्पण पोर्टल पर संपूर्ण नवीन ऑनलाइन आवेदन में समस्त सूचनाएँ भरी जानी अनिवार्य होगी। यानी जिस प्रकार से हम पूर्व मैट्रिक में आवेदन पत्र भर रहे हैं, उसी प्रकार से उत्तर मैट्रिक के लिए भी आवेदन पत्र भरे जाएंगे। छात्रवृत्ति हेतु प्रथम बार आवेदन पत्र के साथ निम्नांकित समस्त दस्तावेजों की प्रमाणित सत्य प्रतियां ही संलग्न करनी आवश्यक है। यदि आप पहली बार इसके लिए आवेदन कर रहे हैं, जो विद्यार्थी पहली बार आवेदन कर रहे हैं उनके लिए निम्न दस्तावेज यहाँ पे चाहिए, जैसे माता पिता और संरक्षक की आय का स्व घोषणा पत्र चाहिए, गत वर्ष की परीक्षा की अंक तालिका या कक्षोन्नति प्रमाण पत्र इसकी स्व प्रमाणित प्रति चाहिए, जाति प्रमाण पत्र चाहिए, सक्षम अधिकारी द्वारा इसकी स्व प्रमाणित प्रति चाहिए, आधार और जन आधार कार्ड की छाया प्रति वो भी स्व प्रमाणित इसके लिए चाहिए। और इन सभी के लिए दोस्तों अंतिम तारीख है 16 अगस्त 2021। अब दोस्तों इसके आवेदन पत्र प्रारूप के बारे में हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे विद्यार्थी का फोटो लगेगा, विद्यार्थी इसको स्व प्रमाणित करेगा। यहाँ पे विद्यार्थी की छात्रवृत्ति यूनिक आईडी होगी जो संस्था प्रदान शाला दर्पण पोर्टल से इसकी पूर्ति करेंगे। इसके अलावा फॉर्मेट में कोई ज़्यादा विशेष अंतर नहीं है, सामान्य सूचनाएं विद्यार्थी से संबंधित इसमें भरी जाएगी। यहाँ पे जो जो दस्तावेज विद्यार्थी ने संलग्न किए हैं उसके सामने आपको टिक मार्क करना है, नीचे हस्ता, विद्यार्थी हस्ताक्षर कर देगा, यहाँ पे उसकी घोषणा वह है।
लास्ट में अभिभावक की घोषणा है, वहाँ पे इसके साइन हो जाएंगे अभिभावक के, माता पिता के या संरक्षक के। दिनांक है, यहाँ पे कक्षाध्यापक या जांचकर्ता के साइन हो जाएंगे। और नीचे संस्था प्रदान का प्रमाणीकरण है, यहाँ पे उसके साइन होंगे। छात्र छात्रा का नाम, पिता का नाम यहाँ पे आ जाएगा। और नीचे दोस्तों सबसे बाद में आय का स्व घोषणा पत्र है, जो इस बार इसका प्रारूप चेंज है। पहले उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्तियों के लिए अलग से आयकर का फॉर्मेट था, लेकिन इस बार इसका फॉर्मेट चेंज किया गया है। तो उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में वर्ष 2021-22 के लिए ये घोषणा पत्र है आय का, जो विद्यार्थी के माता पिता या संरक्षक के द्वारा भरा जाएगा।